हेलो फ्रेंड्स, आप सबका The Guide Youth channel पर स्वागत है। साथियों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आया हुआ है PhD Admission 2023 से रिलेटेड, तो इसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। और यह यूनिवर्सिटी जो है जहां से कि PhD Admission के नोटिफिकेशन आए हैं, यह है छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी, जो कि उत्तर प्रदेश के कानपुर में इसका कैंपस है और इसके कॉलेजेस भी बहुत सारे हैं, जो कि उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, जो कि एक स्टेट यूनिवर्सिटी है। तो इस वीडियो में हम ये सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं कि इंपॉर्टेंट डेट क्या है। तो इंपॉर्टेंट डेट साथियों सबसे पहले जान लीजिए कि 7 जुलाई, बहुत कम समय बचा है, तो आप तुरंत फॉर्म अप्लाई कर दें अगर आप एलिजिबल और इच्छुक हैं तो। इसके साथ ही साथ इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एलिजिबिलिटी क्या है और एडमिशन प्रोसेस क्या होगा। और जो एडमिशन प्रोसेस होगा, एडमिशन प्रोसेस में साथियों एंट्रेंस टेस्ट होगा, उसका सिलेबस क्या होगा, कितने क्वेश्चन आएंगे और कौन-कौन से लोग एंट्रेंस टेस्ट से एग्जेम्प्टेड हैं, इसके बारे में भी हम इस वीडियो में बातचीत करेंगे कि कुछ लोगों को डायरेक्ट इंटरव्यू में अपीयर होना है, उनको एंट्रेंस टेस्ट में अपीयर नहीं होना है, और जो लोग अगर इंटरव्यू में एग्जेम्प्टेड होंगे तो उनकी मेरिट कैसे बनेगी, और जो लोग एंट्रेंस देने जाएंगे उनकी मेरिट कैसे बनेगी, और एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस क्या होगा, इसके बारे में भी हम बातचीत करेंगे। प्लस सब्जेक्ट वाइज सीट कितनी है ये जानना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी भी हम बातचीत करेंगे, और फी कितनी है इसके बारे में भी बातचीत करनी है। तो इस वीडियो में इन सब चीज़ों के बारे में हम डिटेल में बातचीत करेंगे। तो आप लोगों को साथियों सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप इच्छुक हैं तो इस यूनिवर्सिटी का फॉर्म जरूर भर लें। ये यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है ऑफिशियल, यहाँ पर जाएंगे तो आपको स्टार्टिंग में ही पूरा डिटेल मिल जाएगा, फॉर्म अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं साथियों, और आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जो लोग भी चैनल पर नए हैं वे लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन सभी ज़रूरतमंद स्टूडेंट्स के लिए उन तक पहुँच सके। चलिए आगे बढ़ते हुए हम सबसे पहले जानते हैं स्कॉलरशिप के बारे में। इसमें स्कॉलरशिप के ही बारे में दे रखा है। सबसे पहले स्कॉलरशिप, तो स्कॉलरशिप यूनिवर्सिटी में कैसे मिलेगा? सबसे इंपॉर्टेंट बात साथियों कि जिन लोगों का जेआरएफ है या किसी भी प्रकार की फेलोशिप है, किसी के पास हो सकता है एन एफ ओ बी सी हो या एन एफ एस सी हो या एन एफ एस टी की फेलोशिप हो या पी डब्ल्यू डी की फेलोशिप हो या किसी भी प्रकार की फेलोशिप है, तो उन लोगों को तो वो वाली फेलोशिप मिलेगी। किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से फंडेड है, चाहे यूजीसी से, चाहे मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस से या मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर से, तो उनको वो मिलेगी। या सिंगल गर्ल चाइल्ड का भी हो सकता है किसी किसी को। लेकिन जिनके पास नहीं है फेलोशिप, उनको सबसे इंपॉर्टेंट बात यूनिवर्सिटी में जो है दस हज़ार पर मंथ PhD स्कॉलर को मिलेगी। क्योंकि जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वहाँ पर केवल जो है आठ हज़ार पर मंथ ही मिलता है जिनको, जिनका जेआरएफ नहीं होता है यूनिवर्सिटी की ओर से, तो उनको केवल एट थाउजेंड पर मंथ मिलता है। लेकिन यहाँ पर टेन थाउजेंड पर मंथ मिल रहा है, तो ये बहुत ही अच्छा खासा अमाउंट है। और तो आप जरूर फॉर्म अप्लाई करेंगे। यहाँ पर ये स्टेट की एक सिंगल यूनिवर्सिटी है पूरे उत्तर प्रदेश में, जो मैं ऑब्जर्व कर पा रहा हूँ कि पूरे यूपी में ये Chhatrapati Shahu ji Maharaj university single university है जो कि जिनका जेआरएफ नहीं है या जिनके पास कोई फेलोशिप नहीं है, उन पीएचडी इन स्टूडेंट्स को भी अच्छे अमाउंट में फेलोशिप प्रोवाइड करवा रहा है। तो यहाँ एक this is a good chance, तो आप जरूर फॉर्म अप्लाई करें। लेकिन इसके लिए एक छोटी सी कंडीशन है कि आपको छत्रपति साहू जी महाराज से रिलेटेड कोई रिसर्च वर्क करना होगा, ठीक है, या ज्योतिबा फुले से रिलेटेड कुछ बातें हो सकती हैं, उनका छत्रपति साहू जी महाराज से कैसे संबंध था, कैसा उनका यूज था, तो इस बात का आपको ध्यान रखना होगा थोड़ा सा। इसके साथ साथ और भी यहाँ पर फेलोशिप है, दीनदयाल उपाध्याय फेलोशिप है, इसमें भी टेन थाउजेंड पर मंथ मिलता है। इसमें आपको दीनदयाल उपाध्याय जी से संबंधित आपको रिसर्च वर्क करना होगा और इसमें फ़ायदा यह है कि इसके साथ साथ आपको बीस हज़ार जो है एक बार में पीएचडी थीसिस के लिए भी पैसा यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करवाएगी, ये भी ध्यान रखना है। तो ये भी आप कर सकते हैं। तो ये आपका फेलोशिप कुछ कुल मिलाकर लगभग ये बारह हज़ार पर मंथ हो जाएगा आपका, तो इसका भी आप ध्यान रख सकते हैं। राधा कृष्णन स्कॉलरशिप है, ये five thousand per month fellowship उनको प्रोवाइड की जाती है यूनिवर्सिटी के टॉप फिफ्टी स्टूडेंट को, ठीक है। और फिर टॉप फिफ्टी जो कॉलेज भी कॉलेज किसी कॉलेज में भी एडमिशन लेंगे उनको भी प्रोवाइड की जाएगी। तो टोटल हंड्रेड लोगों को ये भी फेलोशिप दी जाती है। ये उन लोगों के लिए है, मान लीजिए जिसने जो लोग एडमिशन लिए लेकिन वो लोग दीनदयाल उपाध्याय जी पे या छत्रपति साहू जी महाराज पर अगर वो रिसर्च वर्क करना नहीं चाहते हैं या उनमें उनका इंटरेस्ट नहीं है और उनको कोई सुपरवाइजर बाय the way अगर नहीं मिल पाता है, तो उन स्टूडेंट के लिए है। अगर आपको छत्रपति साहू जी महाराज पर अगर आप रिसर्च कर लेते हैं या दीनदयाल उपाध्याय पर रिसर्च कर लेते हैं तब तो आपको दस हज़ार पर मंथ वाली फेलोशिप मिल जाएगी। अदरवाइज आपको पाँच हज़ार पर मंथ जो है वो स्कॉलरशिप राधा कृष्ण स्कॉलरशिप मिलेगी ही मिलेगी। तो ये सबसे बड़ा एक चांस है, बहुत ही अच्छा अवसर है, क्योंकि जितना नंबर ऑफ सीट्स हैं उतनी फेलोशिप उससे ज़्यादा है, तो ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट को फेलोशिप मिल जाएगी। Ramanujan PhD teaching assistantship scheme ये भी है। अगर मान लीजिए आपको कोई फेलोशिप नहीं मिल पाई तो ये भी स्कीम बेस्ट है कि जिन लोगों के पास नेट क्वालिफाइड हैं वे लोग कॉलेज में या कैंपस में ही वो लोग टीचिंग भी कर सकते हैं पीएचडी के साथ साथ। तो पीएचडी के साथ साथ जो आप टीचिंग करेंगे तो उसका भी आपको असिस्टेंटशिप मिलेगा और वो बहुत अच्छी खासी संख्या में आपको पैसा मिल जाता है, दस हज़ार से ऊपर ही मिल जाएगा आपको। चलिए आगे जानते हैं हम एलिजिबिलिटी के बारे में। एलिजिबिलिटी क्या है? एलिजिबिलिटी है साथियों, आपका मास्टर डिग्री होनी चाहिए कंप्लीट और मास्टर डिग्री में आपका 55% मार्क्स होना चाहिए। यदि आप एस सी, एस टी या ओबीसी कैटेगरी से हैं या पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से हैं या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं, किसी भी रिजर्व कैटेगरी से हैं, तो आपको पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिलेगा और आप फिफ्टी परसेंट मार्क्स भी अगर आपका पीजी में है तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इस बात को आपको ध्यान रखना है। और आपका जिस सब्जेक्ट में फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उस सब्जेक्ट में या उसके इक्विवेलेंट या उसके एलाइड सब्जेक्ट में आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए। जैसे कि मैं मैथमेटिक्स के लिए लिखा है कि जो लोगों ने मैथमेटिक्स में अपना मास्टर डिग्री कंप्लीट किया हुआ है वे लोग स्टैटिस्टिक्स में भी जो है पीएचडी कर सकते हैं। वैसे ही ये मेडिकल बायोकेमिस्ट्री की बात कर रहा है तो वो लोग अपना इसके इक्विवेलेंट किसी भी कोर्स में अगर आप उन्होंने मास्टर डिग्री किया है तो आप वो पीएचडी कर सकते हैं। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं हम एडमिशन प्रोसेस की। तो एडमिशन प्रोसेस होना है यहाँ पर दोस्तों, वो जो है सबसे पहले बात तो ये कि जो लोग जेआरएफ हैं उन लोगों को एग्जाम में बैठने की जरूरत नहीं है, वे लोग डायरेक्टली इंटरव्यू में अपीयर होंगे और उनको प्रायोरिटी भी दी जाएगी। लेकिन जिनके पास जेआरएफ नहीं है, यानी कि नेट वाले भी जो हैं, नेट वाले लोगों के लिए भी और जिनका नेट नहीं है उनको भी जो है एग्जाम में बैठना होगा, जिसको कि हम बोलते हैं Chhatrapati Shahu ji Maharaj university entrance test.
इस बात को आपको ध्यान रखना है। और इसमें 70% वेटेज होगा आपके जो टेस्ट होगा इसका, जिसमें कि 70 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, और ये एग्जाम जो है ऑफलाइन होगा। और उन 70 क्वेश्चन में से जो 25 क्वेश्चन होगा वह आरएम से होगा, रिसर्च मेथोडोलॉजी से 50% यानी क्वेश्चन हो गए, और 35 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट से होगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है, जिस सब्जेक्ट में आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं या कर रही हैं तो उसमें आपको अपीयर होना होगा। और 30% वेटेज होगा आपके इंटरव्यू का, तो 70% आपके एंट्रेंस टेस्ट का, 30% आपके इंटरव्यू का, इन दोनों को मिलाकर फाइनल मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह भी है साथियों कि जो रिटन टेस्ट होगा इसमें क्वालिफाई करने के लिए इस बात का ध्यान रखना है कि 50% मार्क्स लाना अनिवार्य है। लेकिन ओबीसी एससी एसटी जो कैंडिडेट हैं उनको 5% का और रिलैक्सेशन मिलेगा। वे लोग 45% भी अगर मार्क्स लेकर आते हैं तो उनका जो है सिलेक्शन क्वालिफाई माने जाएंगे रिटन टेस्ट में और इंटरव्यू के लिए उनको कॉल किया जाएगा। लेकिन एक बात ध्यान रखना है आप सभी को कि जो टेस्ट होना है उसमें निगेटिव मार्किंग भी है, इस बात का विशेष कर ध्यान आपको रखना होगा। 1/4 निगेटिव मार्किंग भी है इस एंट्रेंस टेस्ट में, तो आप उसका ध्यान रखते हुए भी अपना क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, अदरवाइज आपको इसका नुकसान उठाना पड़ सकता है। चलिए आगे बढ़ते हुए अब हम जानते हैं कि एग्जाम्प्टेड कौन कौन से लोग हैं, उसी के बारे में ये दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि जो भी जिनके पास फेलोशिप है, जिनके पास फेलोशिप नहीं है वो लोग नहीं कर सकते, फेलोशिप वाले ही लोग, यानी कि आप नेट हैं तब भी आपको करना पड़ेगा, लेकिन किसी प्रकार की फेलोशिप है तो आपको जरूरत नहीं पड़ेगी करने के लिए, मतलब एंट्रेंस टेस्ट में अपीयर होने के लिए। और कोई ये, ये जो हमारे तीनों सेनाओं हैं उसके जो ऑफिसर्स लोग हैं उनके जो कि 15 साल कम से कम जॉब किए हैं वे लोग भी डायरेक्टली इंटरव्यू में अपीयर हो सकते हैं। तो ये था आपको इंटरव्यू में अपीयर होने के लिए। अब बात है साथियों यहाँ पर कि जो एग्जाम्प्टेड नहीं है लोग उनके लिए एंट्रेंस टेस्ट में जो निगेटिव मार्किंग है, ऑलरेडी हम इस पर बात कर चुके हैं कि आपका निगेटिव मार्किंग भी होगा, तो इस बात को आपको ध्यान देना होगा। यहाँ पर आप देखिए कि 1 मार्क्स का हर एक क्वेश्चन होगा दे रखा है और आपको 1/4 यानी कि निगेटिव मार्किंग भी है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। फाइनल मेरिट लिस्ट प्रिपेयर हो जाएगी आपका रिटन टेस्ट और ये मिला करके। और जो लोग अगर मान लीजिए जैसे कि जेआरएफ के थ्रू कई सारे लोग फॉर्म अप्लाई कर देते हैं नंबर ऑफ सीट से ज़्यादा, तो उन लोगों को मास्टर डिग्री में जो मार्क्स होगा उसके आधार पर उनका फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम जान लेते हैं सब्जेक्ट वाइज सीट कितनी है। टोटल सीट यहाँ पर साथियों 112 है, 100 यानी कि 112 टोटल सीट है। यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज कुछ इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जिसमें कि अच्छी संख्या में सीट है उसको कर लेते हैं। एग्रीकल्चर में आप देख रहे हैं 5 सीट है, बायोटेक्नोलॉजी में 5 सीट है, बॉटनी में भी 5 सीट है, केमिस्ट्री में जो है 8 सीट है, इकोनॉमिक्स में 6 सीट है, एजुकेशन में 2 ही सीट है, इंग्लिश लिटरेचर में 5 सीट है, लाइफ साइंस में 4 सीट है, मैथमेटिक्स में 5 सीट है, यहाँ पर आप और सब्जेक्ट में देख सकते हैं, फिजिक्स में थ्री सीट है, पॉलिटिकल साइंस में ओनली टू सीट है, संस्कृत में फोर सीट है, सोशियोलॉजी में फोर सीट है। ऐसे ही आप कुल मिलाकर के देख रहे हैं कि टोटल यहाँ पर यहाँ पर योगा में भी सीट है, तो टोटल उर्दू में एक, टोटल जो है एक सौ बारह सीट है। तो आप फॉर्म जरूर अप्लाई कर लें। एक इंपॉर्टेंट बात और है साथियों, यहाँ पर दे रखा है, इतनी तो सीट है, लेकिन स्पेशल केस में जो है सीट को बढ़ाई भी जा सकती है। जो सिंगल गर्ल चाइल्ड होंगी उनके लिए सीट बढ़ा दी जाएगी। अगर जो कोई आश्रित हैं, जिनके कि अगर पेरेंट्स आर्मी में रहे हैं, सेना में रहे हैं, अगर उनकी मृत्यु हो गई है, वो सरकार पर आश्रित हैं, तो उनके लिए भी प्रायोरिटी दी जाएगी और उनके लिए स्पेशल सीट की अरेंजमेंट की जाएगी, ये भी बात है। और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए भी स्पेशल सीट का अरेंजमेंट किया जाएगा। इनके लिए जो टोटल सीट है उसके अतिरिक्त व्यवस्था की जाएगी, तो ये भी ध्यान रखना है। तो आपकी सीट ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि इन तीन कैटेगरी से अगर स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई करते हैं और उनके पास अगर जेआरएफ है, अगर जेआरएफ नहीं भी है तो अगर एंट्रेंस क्वालिफाई कर लेते हैं तो उनका एडमिशन पक्का ही मानकर चलिए, लगभग नाइन्टी परसेंट श्योरिटी है कि उनका एडमिशन हो ही जाएगा। इस बात को आप समझ रहे होंगे। चलिए यहाँ पर आप अपना सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं। मेजर बात यह है साथियों कि जो सिलेबस है पूरा जो है नेट वाला ही सिलेबस है। सब्जेक्ट के लिए आपका पूरा नेट का ही सिलेबस है और जो फर्स्ट पेपर जो रिसर्च मेथोडोलॉजी का होगा, जिसे आरएम बोलते हैं, उसका जो पेपर होगा वो जो है जो फर्स्ट पेपर यूजीसी नेट का है उसका यूनिट टू, जिसको कि हम रिसर्च एप्टीट्यूड बोलते हैं, किसी भी बुक में आपको जो चैप्टर टू है फर्स्ट पेपर का उसको आपको तैयार करना होगा, बस उतना इनफ होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब लास्ट में हम जान लेते हैं फ़ी कितनी है। साथियों यहाँ पर जो है जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी के लिए पच्चीस सौ रुपये अप्लीकेशन फ़ी है और S C S T category and P W D के लिए जो है पंद्रह सौ रुपये अप्लीकेशन फ़ी है। और ऑनलाइन ही फॉर्म अप्लाई करना है तो आप टाइम पर फॉर्म जरूर अप्लाई कर दें। फॉर्म अप्लाई करते समय ये सब चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, डॉक्यूमेंट दे रखा है तो इसी के अकॉर्डिंग आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। चलिए इंपॉर्टेंट डेट साथियों, यहाँ पर फॉर्म जो है भरने की जो लास्ट डेट है वो सात जुलाई दो हज़ार तेईस है। एडमिट कार्ड आपको चौबीस जुलाई को मिल जाएगा और जो एंट्रेंस टेस्ट का डेट है वो तीस जुलाई को, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। और सारी चीज़ें यहाँ पर दे रखी हैं और आपका जो है फाइनली जो क्लासेज वगैरह हैं वो आपका ओरिएंटेशन प्रोग्राम जो है बीस सितंबर दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो जाएगा। तो साथियों ये थी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, आप फॉर्म जरूर अप्लाई करें अगर इच्छुक हैं तो। एक अच्छी यूनिवर्सिटी भी है और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपको यहाँ पर फेलोशिप की अच्छी व्यवस्था है जो कि अदर स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में नहीं है, तो फॉर्म जरूर अप्लाई करेंगे। यहाँ पर फेलोशिप की सभी को फेलोशिप मिली जानी है लगभग, तो आप फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिए। ऑल द बेस्ट. और अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछें, हम रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे, आपके सारे डाउट क्लियर करेंगे। और इसके साथ ही साथ साथियों आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।